बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका free GK Quiz channel पर। आज हम पढ़ने जाएंगे यूपीएससी के बारे में। यूपीएससी का फुल फॉर्म है Union public service commission. इसे हिंदी में हम संघ लोक सेवा आयोग भी कहते हैं। संविधान के भाग चौदह के अंतर्गत अनुच्छेद 315, 323 में एक संघीय लोक सेवा आयोग और राज्यों के लिए राज्य लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान है। ठीक है, एक अक्टूबर 1926 को इसकी स्थापना हुई है। पोस्ट, क्या क्या पोस्ट आती हैं इसके अंडर में? 23 डिफरेंट सिविल सर्विसेज होती हैं, बट मोस्ट पॉपुलर जो है वो है I A S, I P S, I R S, I F S. ठीक है, ये सारी जो पोस्ट होती है एग्ज़ाम, ये जो सारी पोस्ट होती है वो डिपेंड करती है कि जो स्टूडेंट है उसकी रैंक क्या लगी है एग्ज़ाम में। एग्जामिनेशन प्रोसेस के बारे में पढ़ लेते हैं। ठीक है, जो टू आवर्स का पेपर होता है सबसे पहले वो होता है प्रीलिमिनरी का होता है, फिर थ्री आवर्स का होता है वो मेंस का होता है, और ये जो इसके ऑफर्ड है मंथ, मतलब कि ये साल में सिर्फ एक बार ही आयोजित की जाती है। नेक्स्ट एलिजिबिलिटी, मतलब कि कैंडिडेट में ऐसी क्या खासियत होनी चाहिए, वो सिर्फ ग्रेजुएट भी होगा तो चलेगा, सबसे मेन वो एक इंडियन होना चाहिए। इसकी fees hundred rupees general male candidates के लिए है और फ्री है बाकी सबके लिए। ठीक है, जो एस सी एस टी जो भी अदर्स कास्ट आती हैं उसके लिए बिल्कुल फ्री है। स्कोर बोर्ड, ठीक है, प्रीलिम्स 200 मार्क्स का होता है, मेंस 1750 का होता है, इंटरव्यू 275 का होता है, और जो टोटल जो मार्क्स जो काउंटिंग होती है आपकी वो पच्चीस सौ, दो हज़ार पच्चीस की होती है। उसमें सिर्फ मेंस और इंटरव्यू काउंट होता है, प्रीलिम्स का काउंट नहीं किया जाता है, उसमें सिर्फ आपको पास होना होता है। Average attempts, average average attempts मतलब कि कौन कितनी अटैम्प्ट्स ले सकता है, किस कैटेगरी वाला, तो जनरल वाले को सिर्फ सिक्स मिलती है, ओबीसी और पीडब्ल्यू बीडी मतलब जो बॉडी से थोड़े अपंग टाइप के जो होते हैं, जो कैंडिडेट्स होते हैं, उनके लिए नाइन अटैम्प्ट्स होते हैं, और no limit for S C S T. S C S T के लिए कोई भी यहाँ पर लिमिट्स नहीं है, वो कितनी बार भी एग्ज़ाम दे सकते हैं। लैंग्वेज इंग्लिश और हिंदी प्रेफर की जाती है। ठीक है, एज लिमिट की हम बात करते हैं तो यहाँ पर मिनिमम इक्कीस साल होना चाहिए, मैक्सिमम थर्टी टू होना चाहिए, ये है जनरल के लिए। ओबीसी थर्टी फाइव ईयर्स तक भी दे सकता है और S C S T thirty seven years तक दे सकता है। Thank you so much. अगर आपको ये इंफॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस लाइक चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको और भी अपडेट्स मिलती रहे और और भी बहुत सारे बहुत सारे तरह तरह के वीडियोस मिल सकें।